भारतिय जूठी पार्टी में लगता है सब को जूठ बोलने की ट्रेनिंग दी जाती है भारतिय जूठी पार्टी के नेता बड़े बड़े जूठ बोलते हैं और बिना माते पर शिकन आये हुए आज कल हर्याना के मुख्य मंत्री मनौरलाल खटर जी राजस्थान में प्रचार करने के लिए जा रहे हैं वहाँ पर भारतिय जूठा पार्टी के मैनिफेस्टों का जिक्र कर रहे हैं मैनिफेस्टों में लिखा है कि गरीब परिवारों को साड़े चार सो रुपए में गैस सिलेंडर उखलब्द करवाएगी भारतिय जंता पार्टी की सरकार अगर राजस्थान में आती है तो और खटर साब वहाँ जाकर इन सब बातों का प्रचार प्रसार कर रहे हैं मैं खटर साब से पूछना चाहता हूँ मुख्यमंत्री मनोरलाल खटर जी हर्याना में पिछले 9 साल से आपकी सरकार है साड़े 400 रुपए में हर्याना के गरीब लोगों को गैस सिलेंडर क्यों नहीं दे देते राजस्थान में जाके हर्याना का मुख्यमंत्री ये कह रहा है कि यहां सरकार बनी तो साड़े चार सो रुपे में गरीब लोगों को सिलेंडर देंगे लेकिन जहां नौ साल से आप मुख्यमंत्री की गद्दी पर बैठे हैं वहाँ आप साड़े चार सो रुपे में गरीबों को सिलेंडर नहीं देंगे किसको बेवकूफ बना रहे हैं खटर साहब किसको जूट बोलके बरगलाने की कोशिश कर रहे हैं जनता आप सब कुछ समझती है जनता आप सब कुछ देखती है दूसरा बीजेपी के संकल्प पत्र में सो कॉल्ड संकल्प पत्र में राजस्थान में ये कहा गया है कि गेहू पर MSP के साथ बोनस देकर 2700 रुपे में खरीद करेंगे मुख्यमंत्री मनोहरलाल खटर जी आप भारतिय जनता पार्टी के संकल्प पत्र और इन वादों का राजस्थान में प्रचार प्रसार कर रहे हैं जम के जूट बोल रहे हैं वहां के लोगों को बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहे हैं अगर आप 2700 रुपे प्रति कुइंटल गेहूं का दाम देना चाहते हैं किसानों को तो किसने रोका है आपको हर्याना के किसानों को 2700 रुपे गेहूं का दाम क्यों नहीं देते हर्याना के किसानों का गेहूं 2700 रुपे प्रति कुइंटल के दाम पर क्यों नहीं खरीदते ये सारी बातें स्पष्ट तौर पर ये बताती हैं कि आप सिर्फ जूट बोलने का काम करते हैं राजस्थान में साड़े चार सो रुपे में गरीबों को सिलेंडर देने की बात करते हैं हरियाना के लोगों को महंगे सिलेंडर खरीदने पड़ते हैं रजार रुपे में सिलेंडर खरीदने पड़ते हैं, बारा सो रुपे के सिलेंडर तक खरीदे हैं, हरियाना के लोगों ने, और गेहूं के बारे में आप कहते हैं, कि राजस्थान के किसानों को प्रतिक विंटल 2700 रुपे देगी भारते जिल्ता पार्टी की सरकार, किस जूट बोलते हैं, खटर साब, हरियाना के किसानों से, हरियाना के गरीबों से ऐसी क्या नफरत है, कि राजस्थान के गरीबों, राजस्थान के किसानों के लिए योजनाओं की घोशना कर रहे हैं, और हरियाना में वही योजनाएं, भारते जंता पार्टी की 9 साल से सरकार उन्हें के बावजूद लागू नहीं कर रहे हैं. ये साफ दिखाता है कि आप लोग जंता को चुनाव के वक्त जूट बोलते हैं. चुनावी जुमले, चुनावी वादे की जगे चुनावी जुमले बोलते हैं. और चुनाव होने के बाद उसको भूल जाते हैं. अभी पर्तिय जूटा पार्टी की एक-एक बात को अब लोग समझ चुके हैं, आपके जूट को पकड़ चुके हैं, आपका जूट अब चलने वाला नहीं है.